तो साइडोनिया वल्गरिस को आपको इसी तरह इस्तेमाल करना पड़ेगा अगर आपका लिंग की लंबाई और मोटाई को अगर आपको बढ़ाना है तो। दोस्तों, आप लोगों में से बहुत लोग साइडोनिया वल्गारिस होम्योपैथिक दवा का इस्तेमाल कर रहे हैं अपना लिंग का साइज को बढ़ाने के लिए, अपना लिंग की आकार को बढ़ाने के लिए, मगर इस दवा को लंबे समय तक के लिए इस्तेमाल करने के बावजूद भी इससे उतना बढ़िया रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है, ऐसा आप लोगों का कहना है। जितनी बातें की जाती है इस दवा को लेकर यूट्यूब में, जितना अपेक्षा रखा जाता है इस मेडिसिन को लेकर, उससे कई गुना कम परिणाम देखने को मिलता है इस मेडिसिन को यूज करने के बाद। तो क्या ये मेडिसिन काम नहीं करती है, ये बेकार है? आज हम लोग इसी टॉपिक का ऊपर बात करने वाले हैं। तो मैं Dr.Supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा इस YouTube channel Homeo Care Tips को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर आप लोग जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसका बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करना ना भूले, ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, जो लोग साइडोनिया वल्गरिस को इस्तेमाल करते हैं अपना छोटी लिंग की समस्या को लेकर, माइक्रोपिनिस की प्रॉब्लम को लेकर, और कहीं ना कहीं लंबे समय तक के लिए इस्तेमाल करने के बाद जब उनको कोई खास परिणाम मिल नहीं पाता है इस मेडिसिन से, तब उनको शायद ऐसा फील होता है कि ये मेडिसिन बेकार है, काम नहीं करता है, यूट्यूब पे जो दावे की जाती है वो बेकार है। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहूंगा और बिल्कुल दावे के साथ बोलना चाहूंगा कि साइडोनिया वल्गरिस होम्योपैथिक मेडिसिन अपनी जगह बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल काम करती है। ये मेडिसिन लिंग में तनाव की प्रॉब्लम को भी ठीक करता है और लिंग की नसों की प्रॉब्लम को भी ठीक करता है, और उसी के साथ जिन लोगों का लिंग लंबाई और मोटाई में कम है वहां पर भी ये बिल्कुल फर्क डालता है। लेकिन जब सवाल आता है आपका लिंग की लंबाई और मोटाई को बढ़ाने की, तब उस समय आपको सिर्फ साइडोनिया वल्गरिस से आपका काम नहीं चलने वाला। आपको साइडोनिया वल्गरिस के साथ एक दवा को और इस्तेमाल करना पड़ेगा, एक मेडिसिन को और ऐड करना पड़ेगा, तभी जाकर आपका काम बनने वाला है। बाकी प्रॉब्लम्स के लिए आप साइडोनिया वल्गरिस को ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। मान लीजिए आपको अगर इरेक्टाइल डिसफंक्शन है या फिर प्रीमैच्योर इजैकुलेशन है, तो उस केस में आप जो है साइडोनिया वल्गरिस को ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके साथ आपको कोई मेडिसिन और आपको ऐड नहीं करना है। लेकिन जब सवाल आता है लिंग का साइज, मोटाई और लंबाई को बढ़ाने की, तो उस समय आपको एक मेडिसिन और ऐड करना पड़ेगा साइडोनिया वल्गरिस के साथ। और मेरे ख्याल से मैं पहले भी एक वीडियो में बता चुका हूं कि आपको साइडोनिया वल्गरिस के साथ या तो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी आपको इस्तेमाल करना होगा, जो भी आपका कॉन्स्टिट्यूशन है वो वाली रेमेडी आपको इस्तेमाल करना होगा, या फिर आपको अगर कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी पता नहीं है, आप डॉक्टर के पास जाना नहीं चाहते हैं, आप घर बैठे ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं, तो उस समय आपको साइडोनिया वल्गरिस के साथ आपको नुफुर लुटिया 200 आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो नुफुर लुटिया 200 मैं पिक्चर लगा दिया हूं, आप देख लीजिए। तो नुफुर लुटिया 200 का दो बूंद आपको हफ्ते में एक बार लेना है, once in a week, once in a seven days. सुबह सुबह आपको नाश्ते से पहले आपको दो बूंद ले लेना है नुफुर लुटिया 200 का, लेकिन हफ्ते में आपको एक ही बार लेना है दो बूंद करके। और साइडोनिया वल्गरिस की अगर बात करें तो साइडोनिया वल्गरिस को आपको मदर टिंचर के फॉर्म में लेकर आना है। मैं पिक्चर लगा दिया हूँ साइडोनिया वल्गरिस का, उसका भी आप देख लीजिए पिक्चर। बहुत लोग क्या करते हैं, साइडोनिया वल्गरिस को 30 पोटेंसी में खाते हैं या 200 पोटेंसी में खाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है।
आपको इस केस में साइडोनिया वल्गरिस को मदर टिंचर के फॉर्म में ही खाना है, जिसका पिक्चर लगा हुआ है। और साइडोनिया वल्गरिस मदर टिंचर का पंद्रह पंद्रह बूंद आपको लेना है, सुबह, दोपहर, शाम लेना है और हाफ कप या फिर एक कप नॉर्मल पानी मिलाकर आपको पीना है। और साइडोनिया वल्गरिस मदर टिंचर को आपको कम से कम छह महीना तक इस्तेमाल करना है, सिक्स मंथ तक आपको इस्तेमाल करना है। ऐसे ही करके हर दिन पंद्रह बूंद करके आपको तीन बार लेना है। और उसी के साथ आपको नुफुर लुटिया टू में हफ्ते में एक बार, जैसे मैंने आपको बताया वैसे करके आपको कंटिन्यू इस्तेमाल करना है। और तभी आपको इस मेडिसिन से एक बढ़िया परिणाम आपको देखने को मिल सकता है। आपकी लिंग की लंबाई और मोटाई दोनों बढ़ सकता है। हर चीज का एक प्रोसेस होता है, जब तक वो प्रोसेस 100% फॉलो नहीं होता है तब तक आपको बढ़िया रिजल्ट आपको वो चीज से नहीं मिल पाता है। तो साइडोनिया वल्गरिस को आपको इसी तरह इस्तेमाल करना पड़ेगा अगर आपका लिंग की लंबाई और मोटाई को अगर आपको बढ़ाना है तो। लेकिन यहाँ पर मैं एक बात और भी ऐड करना चाहूंगा कि जिन लोगों का लिंग पाँच इंच से ज्यादा है वो लोग कृपया करके इस मेडिसिन को इस्तेमाल ना करें। अगर आपको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम है, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम है, तब उस केस में आप साइडोनिया वल्गरिस को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सब कुछ सही है, आप सिर्फ इस मेडिसिन को इस्तेमाल कर रहे हैं आपका लिंग की लंबाई को और मोटाई को बढ़ाने के लिए, तब आप इसको इस्तेमाल ना करें, क्योंकि आपका लिंग की साइज ऑलरेडी पहले से नॉर्मल है। क्योंकि अगर आपका लिंग का साइज इरेक्शन के बाद साढ़े चार इंच तक आता है, पाँच इंच तक आ रहा है, तो इसको लेकर आप टेंशन बिल्कुल भी ना करें, ये बिल्कुल नॉर्मल है। इसको लेकर आप बिल्कुल भी ना सोचे और कोई छेड़खानी ना करें। वही लोग इन मेडिसिन का इस्तेमाल करें जिन लोगों का लिंग का साइज इरेक्शन के बाद दो इंच तक आता है, ढाई इंच तक आता है, तीन इंच तक आता है या साढ़े तीन चार इंच तक आता है, वही लोग को इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों ये है साइडोनिया वल्गरिस मेडिसिन को लेने का सही तरीका। आप इस मेडिसिन को लेकर अपना मन में कोई भ्रांति ना रखें कि ये मेडिसिन काम नहीं करता है, ये बिल्कुल काम करता है। हमने अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस के दौरान बहुत पेशेंट में काम करते हुए देखा है, लेकिन इसको लेने का सही तरीका आपको पता रहना चाहिए और इसको लेने का सही तरीका ये है जो हमने आपको बताया है आज। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं और अगर आपको इस टॉपिक के रिगार्डिंग मुझसे और कोई जानकारी चाहिए तो फिर आप लोग इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको वहीं पे दे दिया जाएगा। So thank you very much and have a good day.